हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित मालवीय एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आप जो है birth certificate बनाना चाहते हैं ऑनलाइन तरीके से घर बैठे, तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीटली प्रोसेस बताने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाला है आप सभी के लिए। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर आपको इसी तरह का डिजिटल इंडिया से रिलेटेड कंटेंट मिलते रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस कमाल की वीडियो को। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि जो सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम है, यहाँ से जो है 21 दिन तक का birth certificate बना सकते हैं आप किसी भी बच्चे का। लेकिन दोस्तों, काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको कि बाद में birth certificate की जरूरत पड़ती है या, या उनके पास में जो है birth certificate नहीं है। तो यहाँ पर जो है हमारे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर भाइयों का ये क्वेश्चन आता है कि सर kisi bhi age का जो है birth certificate उसको हम किस तरह से बना सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को एक ऐसे पोर्टल के बारे में बताने वाला हूँ जो कि गवर्नमेंट का ही पोर्टल है, जहां से कि आप किसी भी उम्र का birth certificate या किसी भी एज का janam praman patra ईजिली बना सकते हैं, वो भी घर बैठे ऑनलाइन तरीके से। उसका कंप्लीटली प्रोसेस क्या है आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिए, अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आपको जो है कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी। तो दोस्तों उसके लिए आपको आ जाना है इस वाले पोर्टल पर, service online dot G O V dot in, ठीक है ना। ये पोर्टल जो है गवर्नमेंट का ही पोर्टल है, जिसमें कि आप किसी भी उम्र का birth certificate इजीली ऑनलाइन घर बैठे बना सकते हैं। इस पोर्टल का लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और अगर आप हमारे telegram Channel पर जुड़े हुए हैं तो इस पोर्टल का लिंक आपको वहां पर भी मिल जाएगा। जैसे ही दोस्तों आप इस वाले लिंक पर क्लिक करोगे तो आप जो है इस वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सर्विस प्लस लिखा हुआ है, यहीं पर आपको दो बटन दिखाई देते हैं, एक तो रजिस्टर्ड का और सेकंड लॉगिन का। अभी अगर आप पहली बार इस वाले पोर्टल पे विजिट कर रहे हैं तो आपको यहाँ रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रजिस्टर्ड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस तरह का रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है आपका फुल नेम इंटर कर देना है, जो भी आपका नाम है। यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी इंटर कर देना है जो कि मैंडेटरी है, यहाँ पर आपको डालनी ही होगी। यहाँ पर आपको जो है अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है जो कि 8 से लेकर 15 कैरेक्टर का होना चाहिए। और जैसे कि आप लोगों को पता है, यहाँ पर आपको बताया भी गया है कि इस तरह का पासवर्ड क्रिएट कर लेंगे, जैसे A B C D at the rate one two three, ठीक है ना, जिसमें कि एक लेटर जो है कैपिटल लेटर होना चाहिए, बाकी के जो लेटर है स्मॉल लेटर होना चाहिए। एक सिंबल यूज कर सकते हैं आप, उसके बाद न्यूमेरिकल। इस तरह से आपको जो है पासवर्ड बनाना है, पासवर्ड आप बना लेंगे। उसके बाद यहाँ से आप जो है अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका स्टेट है। तो दोस्तों ये वाली जो सर्विस है सारे स्टेट के लिए लाइव कर दी गई है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, आप किसी भी स्टेट के हो। उसके बाद इस वाले कैप्चा को आप इस वाले बॉक्स में फिल करेंगे एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है आपका ईमेल एड्रेस है उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है। अगर आपको ओटीपी नहीं जाता है तो आप रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे, ठीक है ना। तो दोस्तों ओटीपी हमारे पास आ चुका है, ओटीपी हमने फिल कर दिया है। उसके बाद आप सिंपली वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं you have successfully registered on service plus dot G O V dot in, ठीक है ना। Please log in application using the your email address and password. अब दोस्तों यहाँ पर आपका जो यूजर आईडी है आपका ईमेल एड्रेस रहेगा और पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है वो आपका पासवर्ड रहेगा, ठीक है ना। तो हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के लिए आपको दोबारा से होम पेज पर जाना होगा। अभी दोस्तों हम दोबारा से सर्विस प्लस पोर्टल पर आ चुके हैं। यहाँ पर अब आपको जो है लॉगिन वाले बटन पे प्रेस करना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पे प्रेस करते हो तो आपके सामने यहाँ पर यूजर आईडी पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ जाता है। आप यहाँ लॉगिन आईडी में जो है आपने जिस ईमेल आईडी से अपना लॉगिन आईडी बनाया है उस ईमेल आईडी को फिल करेंगे। यहाँ पर जो पासवर्ड आपने बनाया उस पासवर्ड को फिल करेंगे। उसके बाद आप जो है इस वाले कैप्चा को यहाँ पर फिल करेंगे एंड लॉगिन वाले बटन पे प्रेस करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप लॉगिन वाले बटन पे प्रेस करते हो तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर सर्विस प्लस पोर्टल का इस तरह का इंटरफेस पेज आपको यहाँ पर शो होगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पर आपको एक मेनू बार मिल जाता है, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है ना। तो मेनू बार के नीचे अगर आप देखेंगे मैनेज प्रोफाइल, तो यहाँ पर क्लिक करके आप अपनी प्रोफाइल में अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि आप अगर अपना प्रोफाइल एडिट करना चाहते हैं या उसमें आप जैसे कि आपने मोबाइल नंबर नहीं डाला हो तो मोबाइल नंबर एड करना चाहते हैं, चेंज पासवर्ड करना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। अप्लाई फॉर सर्विसेज, यहाँ पर आपको जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप व्यू एंड अवेलेबल सर्विसेज पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर जितनी भी सारी सर्विसेज हैं वो सारी की सारी सर्विसेज आपको यहाँ पर दिख जाएगी। जैसे कि यहाँ पर हमने birth certificate के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर व्यू ऑल सर्विसेज, तो यहाँ दोस्तों आपको काफ़ी सारी सर्विस मिलेगी। इस पे birth certificate के अलावा काफ़ी सारी सर्विस इस पोर्टल पे आपको देखने के लिए मिलेगी। आप यहाँ पर जो है नेक्स्ट करके और भी सारी सर्विस देख सकते हैं। अभी दोस्तों अगर आपको यहाँ पर birth certificate के लिए चाहिए तो यहाँ पर आप सर्च करेंगे सिंपली बर्थ बी I R. तो जैसे ही आप यहाँ पर बी I R search करेंगे, जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पर हमने मध्य प्रदेश के लिए लॉगिन किया है, यहाँ पर आप स्टेट भी देख पा रहे हैं। यहाँ पर जैसे ही आप बी I R लिखेंगे तो यहाँ पर बर्थ रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। आप जैसे ही यहाँ बर्थ रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। कार्यालय मुख्य नगर पालिका अधिकारी जन्म मृत्यु पंजीयन शाखा, ठीक है ना। यहाँ पर दोस्तों अब आपको पंजीयन किस तरह से करना है चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको कुछ बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं जिसमें कि आपको इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सबसे पहले लिखना होगा बालक या बालिका का नाम, ठीक है ना। जो भी बच्चा है उसका नाम लिखना है या जिसके लिए आपको janam praman patra बनाना है उसका नाम लिखना है, ठीक है ना। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना होगा जन्म दिनांक, ठीक है ना। आप इस कैलेंडर के माध्यम से सिलेक्ट कर सकते हैं या आप यहाँ पर जो है टाइप भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो है बच्चे का जन्म शब्दों में आपको लिखना होगा इन वर्ड्स। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है मेल फीमेल वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा, बालक है या बालिका है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपको पिता का नाम इंटर करना होगा, यहाँ पर पिता की समग्र आईडी इंटर करनी होगी। यहाँ पर जो है आपको माता का नाम इंटर करना होगा, यहाँ पर आपको माता की समग्र आईडी इंटर करनी होगी। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका आधिकारिक क्षेत्र, तो यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे म्युनिसिपालिटी, नगर पालिका जो भी आपका है वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आ जाना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है जन्म संबंधी विवरण। तो बच्चे का जन्म अस्पताल में हुआ है या घर पर हुआ है, वो आप यहाँ पर टिक मार्क करेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर जो है जन्म का स्थान, बर्थ का जो प्लेस है उसका नाम लिखेंगे। यहाँ पर आपको जो है एड्रेस रिलेटेड इन्फॉर्मेशन फिल करनी होगी, जैसे कि बच्चे का जन्म अगर अस्पताल में हुआ है तो यहाँ पर आप जो है अस्पताल का एड्रेस इंटर करेंगे। अगर बच्चे का जन्म घर पर हुआ है तो यहाँ पर आप जो है जो भी आपका घर का एड्रेस है वो कंप्लीटली इंटर करेंगे, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्ट्रीट नेम, सड़क का नाम, देश आपका यहाँ पर सिलेक्टेड रहेगा, राज्य आपका कौन सा है, जैसे कि मध्य प्रदेश, तो हमने मध्य प्रदेश सेलेक्ट कर लिया है। जिला आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है, जो भी आपका जिला था तो हमने यहाँ पे अपना जिला सिलेक्ट कर लिया है। पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है, जो भी आपका पोस्टल पिन कोड हो। उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आ जाना है। यहाँ पर जो है आपको आपका अपना एड्रेस डालना होगा, ठीक है ना, जिस एड्रेस पर आप रहते हैं। यहाँ पर आप जो है पोस्टल एड्रेस लिखेंगे, विलेज प्लस पोस्ट प्लस जो भी आपका ग्राम है, मार्ग का नाम लिखेंगे, वार्ड नंबर लिखेंगे, मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, कंट्री का नाम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से आप अपना जिला सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आप अपना पिन कोड इंटर करेंगे। उसके बाद आवेदक का विवरण, तो दोस्तों यहाँ पर आवेदक जो भी एप्लीकेंट है, जैसे कि आप अगर बच्चे के भाई हैं या आप स्वयं अप्लाई कर रहे हैं तो आपका जो है रिलेशन आपको यहाँ पर बताना होगा, ठीक है ना। आपको अपना नाम लिखना होगा, आपका जो है रिलेशन क्या है बच्चे के साथ में। तो यहाँ पर जो भी आवेदक है वो यहाँ पर आवेदक का नाम लिखेगा। उसके बाद यहाँ पर जो है माता पिता का नाम लिखेगा आवेदक के। बालक का आपसे क्या संबंध है वो आप यहाँ पर दर्शाएंगे, जैसे कि आप बालक के चाचा हैं, मामा हैं, जो भी है आप यहाँ पर इंटर करेंगे। यहाँ पर आप अपना पता लिखेंगे, जो भी आपका एड्रेस है। यहाँ पर आप जो है स्ट्रीट का नाम लिखेंगे, यहाँ पर आप अपना वार्ड नंबर लिखेंगे, यहाँ पर जो है आप अपना कंट्री सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से आप अपना स्टेट सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से आप अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप अपना पोस्टल पिन कोड इंटर करेंगे, ठीक है ना। अभी दोस्तों ये सारी चीज़ें आपको फिल करने के बाद यहाँ पर आपको अन्य विवरण का एक ऑप्शन आता है, जिसकी तो वो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको बताया गया है जन्म पंजीयन का प्रपत्र अगर है तो एक फॉर्मेट आपको भरा हुआ होना चाहिए, मतदाता परिचय पत्र जो भी अप्लाई कर रहा है उसकी मतदाता परिचय पत्र की प्रति होना चाहिए, राशन कार्ड की प्रति आपके पास में होना चाहिए। विलंब की स्थिति में दोस्तों यहाँ पर जो है तहसीलदार का आदेश पत्र होना चाहिए, या आप इस इस कंडीशन में आप जो है वकील से एक नोटरी भी करवा सकते हैं। बालक बालिका का एक फोटो होना चाहिए, जो भी बालक बालिका के लिए आप जन्म प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनका एक फोटो भी यहाँ पर होना चाहिए। अभी इसके बाद हम नीचे की तरफ आएंगे स्क्रॉल करके, तो यहाँ पर आप देखेंगे एडिशनल डिटेल, ऑफिस का नाम। दोस्तों जैसे ही आप इन सारी चीज़ों को फिल कर लेंगे तो यहाँ पर आपके ऑफिस का नाम आपको आ जाएगा। उसके बाद इस वाले कैप्चा को आप यहाँ पर फिल करेंगे एंड सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो दोस्तों जैसे ही यहाँ पर आप सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पर आपको जो है आपका janam praman patra जो भी आपका ऑफिस जहाँ पर आपने डाला है उस एड्रेस पर आपको ये सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा। जैसे कि janam praman patra का भरा हुआ प्रपत्र, इस वाले फॉर्म की आपको कॉपी निकाल लेनी होगी, प्रिंट निकलवा लेना होगा।
उसके बाद आपको यहाँ पर जो है मतदाता परिचय पत्र, राशन कार्ड की प्रति, विलंब की अवस्था में आपको यहाँ पर नोटरी लगेगी। अब दोस्तों 30 दिनों के बाद बहुत सारे लोग बनाते हैं, जैसे कि आप किसी भी एज में बना रहे हैं, जैसे 30 दिन के बाद बना रहे हैं तो आपको यहाँ पर नोटरी लगना ही है, तो आप नोटरी करवा के ले जाएंगे। बालक बालिका का फोटो जिसके लिए आप जन्म प्रमाण पत्र बनवा रहे हैं उनका फोटो भी ले जाएंगे। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ से सबमिट कर देते हैं तो यहाँ पर आपको 20 से 25 दिन के अंदर आपने जो भी ऑफिस का नाम डाला है वहां से आप जन्म प्रमाण पत्र को प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों इस तरह से आप जो है जन्म प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ये उसका कंप्लीटली ऑनलाइन प्रोसेस था जो कि मैंने आप लोगों को बताया। अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसी तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आगे भी आपको इसी तरह की हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।